इस मनीश और निफ्टी की डेली अनलिसिज में आप सबका स्वावत है तो फ्रेंड्स जिन्हों ने भी वीकली अनलिसिज नहीं देखियो न वो चैनल पर जाके विजट कर सकते हैं मैंने वीकली के निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों के लेवल्स दे दी हैं इनेक्स वीक को मैं हर एक ट्रेडर हर एक जो प्लेटफर्म है फस्ट टेलिग्राम सेकेंड ट्विटर थर्ड इंस्टाग्राम एंड फूर्थ जो यूट्यूब का हमारा कॉम्टी बॉक्स है वहां पर कॉम्टी में डाल देता हूं मैं ठीक है कभी-कभी अगर यूट्यूब पर नहीं सबसे पहले हम लोग समझते हैं फिर हम आगे के बारे में डिसाइड कर सकते हैं कि हमारे को सुम्वर्ग दिन किस तरीके से कारोबर करना है ठीक है अब देखे फ्रेंड सवानों बजए की क्या केंडल रही इस बजार मैं कंटिन बोल रहा हूं कि कि बीच में दो ट्रेडिंग सेशन कुछ ऐसे हुए कि जिसमें बजार ने 15 मिनट की के बाहर करोबर करा हूं अधरवाइस सारा दिन उसी के बीच में निकालता है और अभी फिर से वही किया ठीक है अब बीच में दो दिन जिस वक मोमेंटम आता है ना उस दिन तो बड़ा पार्चम हुआ जाएगा अधरवाइस सारा दिन उसी में निकालता है और सारा दिन अभी फिर उसी में निकालता है ठीक है तो 90% अब डेस यही ट्रेडिंग चल रही है अब हुआ क्या इसकी वज़े से इसकी वज़े से हुआ कुछ नहीं फ्रेंट्स यह जो ट्रेंड लाइन है यह ट्रेंड लाइन ब्रेक हो गई राइट यह लिजे यह ट्रेंड लाइन मैंने अड्रेस्ट कर दी तो लाग था और अड्रेस्मेंट कर देते हैं इसको यह दिस दिस इस अड्रेस्मेंट ठीक है क्यों किया अड्रेस्मेंट आपके सामने किया इसलिए किया अड पूंखते हैं। ढूंस देने के बाद यह ट्रेंड्लाइन है यह दुबारा से वो पूरानी वाख्रतली तो अब दबारं देकुंद दॉवह सब मВलीड होगी। कुछ लोग भी रहे होंगे कि यह ट्रेंड लाइन जो है वह वैलिड है तिक है तो अब इसमें मैं आप को एक ची सिखाना चाहता हूं फ्रेंड्स देखिए ट्रेंड लाइन एडजस्क किस सिटूशन में होती है उस सिटूशन में जहाँ पूरी केंड़ क्लोस करें विक्स को उसके अंदर जो विक बनती है उसके अंदर काउंट नहीं किया जाता है ठीक है तो यह जो ट्रेंड ला हुआ सारा दिन कॉंसोलिडेशन क्या बता रहा है कि नेक्स मूव नेक्स पॉल से पहले करेक्शन है ठीक है अब देखे हम जो तैयारी करते हैं हमेशा कि गैप आप या फ्लैट खुलके ऊपर जाएगा उस सिटूशन में क्या करेंगे गैप दाउन या फ्लैट खुलके नी और इसी ट्रेंड लाइन को ब्रेक करने की कोशिश भी करी जाए इंट्रेडे में लेकिन फेलो तो अब क्या होगा जब यह गैप डाउन खुलेगा कि फ्रेंट्स देखे सपोर्ट जो आता है इमीजेट वह तो पांसो तीस आता है उसके नीचे अगर बजार चलता है फ्लैट खुलके पांसो तीस को ब्रेक कर देता है तो फिर चार्सो असे का टार्गेट आएगा पहला नीचे जा रहा है फ्लैट खुलके टीक है गेफ में मान के चल रहा हूं रिकवर हो जा अगर वह रिकवर नहीं होता और बड़ा फॉ लाए उपर आने दीजिए अगर वह पांसो तीस चालिस तक आता है फिर देखे एक रिवर्सल केंडिल बनती है तो वहां से उसके उपर का स्टॉप लोस लगाके शॉट करतेंगे पहला हमारा टार्गेट हो जाएगा सिधा सिधा पांसो तीस के नीचे जब दुबारा से च चार सो स्टी का मेला टार्गेट बनेगा ठीक है या फिर कोई रिकबरी ही नहीं आती चोटा सा कॉंसोलिडेशन बड़े क्याप्डाउं के बाद हो जाता है जैसे मैंने आप बताया पंदरा मिन्ट के अंदर ही साली चाल चलती रहती है पूरे दें तो अगर वह चार सो क्या नीचे ही चल पड़ता है या चार सो पचास पे खुलता है और चार सो पचास पे खुलने के बाद वह एक उपर की तरफ जाता है और सारा दिन इसी रेंज में कंसॉलिडेट कर जाए तो हमें कैसे करना है तो देखें 400 के उस पड़े करे तो उपर जाने दीजिए थोड कि अगर यह 480 के असपास खुलता है वापिस से उपर जाता है फिर वह 400 के नीचे चलने लगता है 450 को जैसी पर रेक करता है 300 के चारशुपचास तक अगर जाता है उपर जाता है consolidate करता है breakdown देता है 300 अस्ति के लिए लेकिन अगर बजार 450 के आसपास खुलता है तो हमारे लिए next resistance मेजर रस्ति हो जाएगा 400 अस्ति के देखिंगे क्या प्राइस एक्षिन बनता है उसके उपर निकला तो फिर पान्सो तीस हो जाएगा ठीक है तो फिर पान्सो तीस के आसपास अगर रिवर्सल बनता है तो शौट करते हैं आधरवाइज यह यहां से उपर गया और दुबार अगर 430 के आसपास, 450 के आसपास खुल गया, वहीं सपोर्ट बना लिए, बेस बना के ऊपर निकल रहा है, तो 400C के लिए तो आप ट्रेड नहीं लोगे, तीस पॉइंट के लिए, 450 से 400C के लिए ट्रेड लोगे नहीं, क्योंकि यह तो ब्रेकडाउन हो गया, ब्रेकडाउन क् ठीक है, इससे भी हलका सा ऊपर जाके हो सकता है, नीचे कुम जाए, क्या कर लोगे, तो बुल्स को क्या करना चाहिए, बुल्स को ऐसी सुटूशन में बजार को 380C आने का बेट करना चाहिए, प्रे करना चाहिए कि बस किसी तरीके से, फटा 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 से 380C आ जाए, प एकनों बेस बनाके उपर निकले ता, ठीक है, दूसरा बुल्स के लिए क्या है कि फ्लैट खुलके ऊपर का एक रेजिस्टेंस है, पान सो असी, चालिस पइंट उपर जो आज के समय में क्लोजिंग है, पान सो असी तक का यह रेजिस्टेंस है, इसको जैसे ही वो क्रॉस कर ले फ्लैट खुलके या गैप अब देखके तो गैप अब दे तो थोड़ा सा नीचे आने दीजे, बेस बनाके उपर निकले, तो फिर टार्गेट क्या बन जाएगा, छे सो चालिस, फिर उननीच छे सो पचासे, उननीच छे सो असी ट्रेड ही नहीं करना है, एक बार छे सो सी के उपर बैठ गया, तो फिर साथ सो बीस तक के लिए इंट्रा डे में चालिस पॉंट मिल जाएगा, वैसे तो फिर आट सो के भी टार्गेट उपन हो जाएगे, लेकिन वो सेम डेर आना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है, तो उपर के लिए क्या करना है, वो मैंने आपको बता दिया, लास में पटाफट इसलिए बताया, क्योंकि उपर की प्रोबिल्टिक कम है, गैप डाउन की ज्यादा लग रही है, तो गैप डाउन में भी मैंने आप लों को दोनों सिनर्यों बता दिया, चार सो असी पर होगा, तो अगो पान सो तीस तक चला जाए, या तो और निचाने दिया, या फर पान सो तीस कहत देख लीचे है, कि वहाँ पर करता रिवर्सल बनता है, तो चार सो असी तक जाने देजे, और आफ य या पर और वाहां से डिवर्सल बनाए, फ़र शॉड कर दीजै या फिर सब फ्र दीनस सा तक क निचे 10 तो वहां पे भी आप गॉर्ल ट्राइक कर सकते हैं तो आई होप कि आपको अनलसे समझ में आई होगी आनलसे अच्छी लगे हो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल नोटिफिकेशन जरूर आप जिए जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे आप वीडियो पसंद आए तो लाइक जरू कीजिए वीडियो को और कमेंट कीजे जिससे मुझे मोटिफीशन मिलता आ लाइक और कमेंट जी मोटिफिकेशन एफzd और क्या मोटिफिकेशन होता है अगर मैं कि वीडियो बना रहा हूं कोई चार्जस वाहता है ऑफको पैसे दे के उनलय strive न आपको अच्छी लगे तो आप कंच्राइब भी तभी कर रहे हैं जब आपको अच्छी लग रही है आपको पसंद आ रही है तो लाएक और क्मेंट ज़रू कर गया तो थेंच्यू-थेंख जिटेंपी बेरी मच्ष से